हेलो स्टूडेंट्स, empirical institute के इस simplification सीरीज़ में ये है टेस्ट नंबर पाँच का पार्ट नंबर वन, जिसका मैं एक्सप्लेनेशन कर रहा हूँ। यदि इस टेस्ट को अभी तक आपने नहीं दिया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक के ऊपर क्लिक करके सबसे पहले इस टेस्ट को दे दीजिए, उसके बाद में एक्सप्लेनेशन का फ़ायदा मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, इस टेस्ट को एक्सप्लेन करते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहा गया है। यहाँ पर कहा गया पाँच ए सात में तीन सौ पैंतीस जोड़ने पर परिणाम आठ बी दो प्राप्त होता है। आठ बी दो संख्या तीन से विभाज्य है, तदनुसार ए अधिकतम संभव मान कितना होगा। आपसे पूछा गया है कि ए का मान जो कि यहाँ पर दिया गया है पाँच के साथ में उसका अधिकतम मान कितना होगा। चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पर आठ बी दो तीन से विभाजित होगा, यानी कि सबसे पहली बात तो हम सबसे पहली बात क्वेश्चन को हम शुरू से पढ़ते हैं। यहाँ पर कहा गया है पाँच ए सात में तीन सौ पैंतीस जोड़ने पर, हम वैसा ही करते हैं जैसा क्वेश्चन ने कहा है। पाँच ए सात में हम जोड़ना चाहते हैं तीन सौ पैंतीस को, तो इस प्रकार से परिणाम हमें जो प्राप्त होगा वो प्राप्त होगा आठ बी दो। अब यहाँ पर ये कहा गया है कि आठ बी दो जो है वो तीन से विभाज्य है। अब यही इसका लिंक है। ध्यान से समझिए कि यदि आठ बी दो तीन से विभाज्य होगा, इसका मतलब यहाँ पर हिंट दिया गया है कि बी का मान आप सोच सकते हैं। ए का यदि आपको अधिकतम मान प्राप्त करना है तो बी का भी अधिकतम मान प्राप्त करना पड़ेगा। इस प्रकार से तीन के विभाजिता का नियम आपको पता होना चाहिए। तीन से विभाजिता का नियम ये कहता है कि यदि दी गई संख्या के सभी अंकों का योग तीन से विभाजित होगा तो वो संख्या भी तीन से विभाजित हो जाएगी। अब यहाँ पर b के कौन-कौन से मान आ सकते हैं, देखिए b के मान को के लिए हमको इन सभी को जोड़ना पड़ेगा, जो कि होगा आठ धन b धन दो। अब यहाँ पर आठ और दो दस होता है। अब यहाँ पर दस धन b, अब b के कौन-कौन से संभव मान हैं जिससे हम तीन से इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर पहला b का मान हो सकता है दो, जो कि हो जाएगा इस प्रकार से दस धन दो हो जाएगा बारह, बारह तीन से विभाजित हो जाता है। इस प्रकार आठ सौ जो भी संख्या आएगी वो तीन से विभाजित हो जाएगी, लेकिन ये b का अधिकतम मान नहीं होगा। अगला b का मान जो आ सकता है वो आ सकता है पाँच। इस प्रकार से दस धन पाँच हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह डिवाइड कर हो सकता है तीन से। इस प्रकार से पाँच भी जो होगा वो अधिकतम मान नहीं होगा। b का जो अधिकतम मान अगला होगा वो है आठ, क्योंकि आठ दस में आठ को जोड़ने पर अट्ठारह प्राप्त होता है, जो, जो कि तीन से पूरा विभाजित हो जाता है। इस प्रकार से इसका अधिकतम मान आठ होगा। इसका मतलब b का अधिकतम मान हम आठ रख सकते हैं। इस प्रकार ये संख्या हो जाएगी आठ आठ दो। इस प्रकार से हमें ये संख्या प्राप्त हो गई। अब देखिए यहाँ पर कहा गया है पाँच ए और सात में आपको जोड़ना है तीन तीन पाँच को, जिससे कि आपको प्राप्त होगा आठ सौ बयासी जो हम निकाल चुके हैं। अब देखिए यहाँ पर सात और पाँच तो बारह हो गया है, यहाँ पर हासिल का एक आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर बारह आ गया, मतलब दो तो आ चुका है। अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपको आठ निकालना है। तो देखिए यहाँ पर तीन है आपके पास, हासिल का एक जुड़ करके हो जाएगा चार। अब ए का मान ऐसा कौन सा हम रखें दिए गए ऑप्शन में से जो कि इस संख्या को आठ कर दे। ऑब्वियसली ए का मान हम चार रखेंगे जो कि ऑप्शन बी पर दिया गया है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा A is equals to four. मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, निम्न संख्याओं में से कौन सी 18 से विभाजित नहीं है। अब देखिए यहाँ पर कहा गया है दिए गए ऑप्शंस में से कौन सी संख्या 18 से विभाजित नहीं होगी। अब ध्यान से समझिए, कोई भी संख्या 18 से विभाजित होगी तभी जबकि वो संख्या दो तथा 9 से विभाजित होती है। यदि कोई संख्या दो से भी विभाजित हो रही है और नौ से भी विभाजित हो रही है तो वह संख्या अपने आप ही 18 से विभाजित हो जाएगी। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर आपको दो नियम पता होना चाहिए, दो से विभाजिता का नियम और नौ से विभाजिता का नियम। सबसे पहली बात, दो से विभाजिता का नियम ये कहता है कि इकाई का अंक जो होना चाहिए वो एक सम संख्या होनी चाहिए। तो दिए गए ऑप्शन में से छः सम संख्या है, छः सम संख्या है, छः यहाँ पर भी सम संख्या है, लेकिन तीन एक विषम संख्या है। इसका मतलब इसका आंसर होगा डी, यानी कि पैंसठ जीरो पैंतालीस अट्ठारह से विभाजित नहीं होगी। तो इसका आंसर आएगा डी। मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर अगले प्रश्न में कहा गया है एक से दो सौ तक की पूर्णांक संख्याओं में एक अंक एक का प्रयोग कितनी बार हुआ है। दिए गए ऑप्शन में से एक आंसर सही होगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं इसको कैसे हमें करना है। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर आपको गिनती लिख करके बता देता हूँ कि किस प्रकार से ये क्वेश्चन होगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक से लेकर के सौ तक की संख्याओं को लिख दिया है। अब सबसे पहले तो हम एक यहाँ पर देख लेते हैं कि एक जो है वो इकाई के स्थान पे कहाँ कहाँ आ रहा है। तो देखिए वो एक यहाँ पर आ रहा है इकाई के स्थान पर, और इकाई के स्थान पर कहाँ कहाँ पर आ रहा है। तो यहाँ पर हम एक से यदि शुरुआत करें तो इस लाइन में आगे जाने पर हम अंकों को गिन सकते हैं, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस, टोटल एक जो है वो इकाई के स्थान पर दस बार आ रहा है। यहाँ पर आप देखें तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर यदि हम बात करें तो दहाई के स्थान पर, तो ये देखिए एक दस जो है वो एक दहाई के स्थान पर आ रहा है, फिर दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इस प्रकार से नौ और एक ये दस, तो टोटल मिला करके यहाँ पर दस हम गिन सकते हैं। तो ये हो गए दस और दस बीस, और सैकड़े के स्थान पर यहाँ पर सौ में आ रहा है। इस प्रकार से इन संख्याओं को यदि आप जोड़ेंगे तो दस, दस और एक ये दस और एक ये एक बार सौ के साथ, तो इस प्रकार से इक्कीस बार जो है वो हंड्रेड तक यहाँ पर जो है वो सौ 100 तक की संख्या में 21 बार एक का इस्तेमाल होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं 101 से लेकर के 200 के बीच। अब यहाँ पर आप ध्यान से समझिए, यदि इसी संख्या को मैं आगे के लिए लिखूंगा तो मैं शून्य के बाद इस प्रकार से 101, 102, 103 लिखूंगा। ऐसा कहाँ तक चलेगा? ऐसा अंतिम अंक यानी 200 के पहले पहले तक चलेगा, यानी 199 तक। तो यहाँ पर कुल मिलाकर के 99 बार हम जो है एक लिखेंगे। इस प्रकार से पहले के 21 बार और इस बार के 99 बार टोटल मिलकर के हो जाएंगे 120 बार। तो इसका मतलब 1 से लेकर के 200 तक हम कुल मिलाकर के 120 बार एक अंक का इस्तेमाल करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, महत्तम और लघुत्तम अभाज्य संख्याओं जो 100 से कम हो के बीच का अंतर क्या होगा। अब देखिए ये क्वेश्चन बड़ा सरल है, लेकिन हम कंफ्यूज कहाँ पर हो सकते हैं। हम लघुत्तम और महत्तम को लघुत्तम महा, महा लघुत्तम समापवर्त्य और महत्तम समापवर्त्य समझ सकते हैं। तो यहाँ पर ये लघुत्तम और महत्तम का मतलब है, महत्तम का मतलब बड़ा और लघुत्तम का मतलब छोटा। अभाज्य संख्याओं की बात हो रही है 100 तक। तो मैं आपको बता दूं 100 तक में सबसे बड़ी अभाज्य संख्या संतानवे यानी 97 होती है और सबसे छोटी अभाज्य संख्या 2 होती है। इसका मतलब यहाँ पर पूछा गया है संतानवे और 2 का अंतर कितना होगा, जो कि होगा पंचानवे। इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए, जो कि है पंचानवे। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, one double zero one two यानी बाइनरी को दशमिक प्रणाली में किस प्रकार लिखा जाएगा। यहाँ पर देखिए दशमिक प्रणाली इस प्रकार के क्वेश्चन में, बाइनरी वाले क्वेश्चन में पिछले वीडियोस में करवा चुका हूँ। ये इसके अगले लेवल का क्वेश्चन है। तो इसमें क्या होगा कि हमें बताया, हमें पूछा गया है वन जीरो जीरो वन बाइनरी को आप दशमिक में कैसे लिखेंगे, 9 11 13 8। तो इसको कैसे करते हैं मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर जो 1 0 0 और 1 संख्याएं लिखी गई है, आप इसे कुछ इस प्रकार से सॉल्व करिए कि आपको शुरुआत इस एक अंक से करनी है, यानी कि इसके समतुल्य आपको 2 की घात 0 लिखना है, इस शून्य के समतुल्य आपको 2 की घात 1 लिखना है, इस 1 के समतुल्य आपको 2 की घात 2 लिखना है और इस 1 के समतुल्य आपको 2 की घात 3 लिखना है। ऐसा तब तक आगे बढ़ाते जाना है जब तक संख्याएं खत्म ना हो जाए। अब आपको क्या करना है, इस 2 की घात 0 को 1 के साथ गुणा कर दीजिए। इसी प्रकार से सभी संख्याओं के साथ करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 2 की घात 0 गुणा में 1 प्लस में 2 की घात 1 गुणा में 0 प्लस में 2 की घात 2 गुणा में 0 और 2 प्लस में 2 की घात 3 गुणा में 1। अब इन्हें सॉल्व कर दीजिए तो यहाँ पर 2 की घात 3 हो जाता है 8, 8 एकम 8, फिर प्लस करके किसी भी संख्या को शून्य से गुणा करना मतलब शून्य, शून्य, और यहाँ पर 2 की घात 0 का मतलब आप 0 मत मान लीजिएगा, ये 2 की घात 0 का मतलब 1 होगा, 1 गुणा 1 यानी 1। इस प्रकार से 8 और 1 9, ये इसका आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको दशमिक प्रणाली से बाइनरी और बाइनरी प्रणाली से दशमिक निकालते आ गया होगा। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके काम आएगा। इन ये सभी क्वेश्चंस मैं EXAM पॉइंट ऑफ व्यू से ले रहा हूं। आप अपने कमेंट कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखिए ताकि आगे भी आपको इसी प्रकार के वीडियोस मिलते रहें। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.